Hello friends, welcome to Chitra Science Hub. Today we will discuss about structure, properties and function of immunoglobulin M. Immunoglobulin M का सबसे पहले हम अमाउंट देखें तो ब्लड के अंदर जो टोटल एंटीबॉडीज़ होती हैं उनका फाइव से टेन परसेंट जो है वो IgM का अमाउंट होता है। IgM की सीरम हाफ लाइफ से फाइव डेज होती है। IgM जो है तीन फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, as a monomer on the surface of B cell and in blood as pentamer और हेक्सामर। हेक्सामर का बहुत माइनर अमाउंट होता है, फाइव परसेंट ऑफ टोटल IgM। ज़्यादा प्रीडोमिनेंट फॉर्म जो है IgM की वो पेंटामेरिक फॉर्म है in the blood. Monomeric IgM जो है वो मेम्ब्रेन बाउंड होता है, जिसे हम स्मॉल एम से रिप्रेजेंट करते हैं, small M IgM, membrane bound immunoglobulin. और ये बी सेल की सरफेस पर रिसेप्टर्स का काम करती है। <clears throat> B cell की सरफेस पर दो एंटीबॉडी रिसेप्टर का काम करती हैं, एक IgM और एक आईजीडी। पेंटामेरिक IgM जो है वो सीरम और सिक्रीशंस में पाई जाती है। <clears throat> STRUCTURE हम देखें, मोनोमेरिक IgM जो है दो चेन से मिलके बनेंगे, दो, ए, दो हैवी चेन और दो लाइट चेन। जो आपकी हैवी चेन इसके अंदर है वो म्यू टाइप होती है और लाइट चेन या कापा होती है या लैम्डा होती है। इसकी जो म्यू हैवी चेन है इसके अंदर एक वेरिएबल डोमेन है और आपके चार कांस्टेंट डोमेन है। नॉर्मल आपकी इम्यूनोग्लोबुलिन में तीन डोमेन होते हैं, लेकिन इसकी हैवी चेन में एक एक्स्ट्रा कांस्टेंट डोमेन होता है और इसके अंदर हिंज रीजन नहीं होता। लाइट चेन के अंदर एक वेरिएबल डोमेन है और एक कांस्टेंट डोमेन है। और ये मेम्ब्रेन बाउंड इम्यूनोग्लोबुलिन का STRUCTURE शो किया है। ये जो ट्रांस मेम्ब्रेन डोमेन है ये इसे मेम्ब्रेन में एंकर करके होल्ड करके रखता है। पेंटामेरिक IgM में क्या है, पांच एंटीबॉडी के मॉलिक्यूल हैं IgM के, वन टू थ्री फोर फाइव, और ये पांच जो हैं एक दूसरे से जुड़े हुए हैं with the help of disulphide bond. ये डाइसल्फाइड बॉन्ड जो है इनके कांस्टेंट डोमेन जो थ्री है, थ्री को थ्री से जोड़ता है और फोर को फोर से। ये कांस्टेंट डोमेन हैवी चेन का है। इसके साथ साथ एक जे चेन भी होती है। जे चेन जो है आपके ये जो दस चेन है, इस दस चेन में जो दो हैवी चेन है उनके कांस्टेंट डोमेन से ये जुड़ी हुई होती है। जे चेन जो है इसे स्टेबलाइज करती है और इस इम्यूनोग्लोबुलिन को जब ट्रांसपोर्ट करना हो तो ये इस रिसेप्टर से बाइंड भी होता है। सीरम के अंदर प्रीडोमिनेंट फॉर्म जो है IgM की वो पेंटामेरिक है, लेकिन फाइव परसेंट IgM जो है वो हेक्सामेरिक फॉर्म में भी एग्जिस्ट करता है। हेक्सामेरिक में छः आपके मॉलिक्यूल जुड़े हुए होते हैं और इसके अंदर जे चेन नहीं होती।
अब ये जो आपकी पेंटामेरिक IgM है, एक एंटीबॉडी पे दो एंटीजन बाइंडिंग साइट होती हैं, तो ये पाँच है, फाइव इंटू टेन, तो टेन एंटीजन बाइंडिंग साइट होती है। टेन एंटीजन बाइंडिंग साइट है तो इसकी वैलेंसी सबसे ज़्यादा है, और जो आपकी एंटीबॉडीज़ हैं आइसोटाइप्स एंटीबॉडी के जैसे आई जी ए, आई जी जी, उन सब में। अब ये जो दस मॉलिक्यूल है, दस एंटीजन बाइंडिंग साइट है, इन पे अगर छोटा मॉलिक्यूल है जैसे कि हैप्टेन है, स्मॉल एंटीजन मॉलिक्यूल है, तो वो तो बाइंड कर जाएंगे दस, लेकिन अगर आपका बड़ा एंटीजन है तो पाँच ही एंटीजन बाइंड कर सकते हैं due to steric hindrance. Steric hindrance एक दूसरे से टकराएंगे तो बाइंड नहीं कर पाते, तो अगर बड़ा एंटीजन है तो पाँच मॉलिक्यूल ही इस पर बाइंड कर पाते हैं। अब IgM का क्योंकि बड़ा साइज़ होने की वजह से इसका डिफ्यूज़न अच्छे से नहीं होता, तो इंटरसेलुलर सेल सेल्स के बीच में जो टिश्यू फ्लूइड होता है, लिक्विड होता है, उसमें इसका अमाउंट बहुत कम होता है। ये मेनली सीरम में प्रेजेंट होती है। किसी भी एंटीजन से एनकाउंटर होने के बाद जो सबसे पहली इम्यूनोग्लोबुलिन बनती है वो IgM क्लास की बनती है। जो प्राइमरी इम्यून रिस्पॉन्स होता है उसमें सबसे पहली जो इम्यूनोग्लोबुलिन बनती है वो IgM बनती है। हमारे ब्लड के अंदर जो एंटीबॉडीज़ होती हैं, आरबीसी की सरफेस पर एंटीजन्स होते हैं, और जो हमारी एंटीबॉडीज़ होती हैं वो भी IgM क्लास की होती हैं और उन्हें आइसोहीम एग्लूटिनिन्स कहते हैं। फंक्शन देखें, IgM जो है पहली इम्यूनोग्लोबुलिन है जो हमारी बनेगी after encounter with the antigen, यानी कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म बॉडी में आता है तो सबसे पहली क्लास की जो एंटीबॉडी बनती है IgM बनती है। इसलिए अगर IgM का लेवल ब्लड में बढ़ा हुआ मिलता है, इसका मतलब इन्फेक्शन रिसेंटली ही आपको लगा है। IgM सबसे एफिशिएंट कॉम्प्लीमेंट एक्टिवेटिंग एंटीबॉडी होती है, उसके बाद IgG होती है। कॉम्प्लीमेंट एक्टिवेशन के लिए दो एफसी पोर्शन पास पास होने चाहिए। अब क्योंकि IgM पेंटामेरिक है, पांच मॉलिक्यूल होते हैं, तो दो एफसी पोर्शन बहुत ईजीली मिल जाते हैं। IgM जो है पहली इम्यूनोग्लोबुलिन है जो न्यूनेट का मतलब जिसका भी अभी जन्म हुआ, जो आपका न्यूली बर्थ हुआ है जिस बेबी का, वो जो सबसे पहली क्लास की एंटीबॉडी बनाता है वो भी IgM क्लास की है, और ये वहाँ पर इन्नेट डिफेंस प्रोवाइड करती है जो भी पैथोजन बॉडी के अंदर आता है। पेंटामेरिक STRUCTURE होने की वजह से ये जो IgM है आपकी, इसकी वैलेंसी सबसे ज़्यादा है जितनी भी इम्यूनोग्लोबुलिन है, तो ये बहुत एफिशिएंटली एंटीजन से बाइंड कर जाती है। ज़्यादातर वो एंटीजन जिनकी जिनके जो एंटीजन की सरफेस पर एपिटॉप्स जो हैं वो रिपीटेड हों, जैसे आरबीसी है इसकी सरफेस पर रिपीटेड आइसोटॉप्स होते हैं, जैसे यहाँ पर भी आपका एंटीजन है, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, सेम ग्रुप होंगे आपके। और इसी तरह वायरल पार्टिकल्स पर भी रिपीटिंग एपिटॉप्स होते हैं। तो ये जब IgM इनसे बाइंड करती है तो इनकी क्लम्पिंग करा देती है या एग्रीगेशन करा देती है। इस क्लम्पिंग और एग्रीगेशन को हम एग्लूटिनेशन कहते हैं।
इसकी जो है पेंटा हाई वैलेंसी होने की वजह से IgM जो है वो एफिशिएंट एग्लूटिनेटिंग एंटीबॉडी है। क्लम्पिंग कराती है, चाहे बैक्टीरियल सेल हो, चाहे आरबीसी हो, चाहे वायरल पार्टिकल्स हो। और जब वायरल पार्टिकल्स की जो है ये क्लम्पिंग कराती है तो वायरस जिन साइट से ये ये होस्ट सेल है, होस्ट सेल की सरफेस पर ये रिसेप्टर्स हैं और इन रिसेप्टर्स से जो वायरस है, वायरस के जो बाहर निकले हुए प्रोटीन है जिन्हें हम स्पाइक्स कहते हैं, इन स्पाइक्स की हेल्प से वायरस इनसे अटैच होता है। लेकिन जो एंटीबॉडी है, ये एंटीबॉडी जब इनसे बाइंड कर जाती है तो ये जो आपका वायरस पार्टिकल है ये इन रिसेप्टर्स पर बाइंड नहीं कर पाता। इसे हम न्यूट्रलाइजेशन कहते हैं, न्यूट्रलाइजेशन ऑफ वायरल इन्फेक्टिविटी, कि वायरस की जो न्यूट्रल वायरस की जो इन्फेक्टिविटीज़ है उसे हमने न्यूट्रलाइज कर दिया, उसे इन्फेक्शन साइकिल चलाने नहीं दे रहे। तो आईजीजी का अमाउंट ज़्यादा चाहिए होता है इस वायरल इन्फेक्टिविटी को न्यूट्रलाइज करने के लिए, और IgM का जो है वो कम है, होता है। तो ये ज़्यादा एफिशिएंट है वायरल इन्फेक्टिविटी को न्यूट्रलाइज करने में। अब हम देखते हैं कि आपकी जो है ये IgM ये एसेसरी सिक्रेटरी इम्यूनोग्लोबुलिन होती है जो सिक्रीशंस में पाई जाती है। अब इसका ट्रांसपोर्ट कैसे होता है, ये है आपकी म्यूकोसल सरफेस यानी कि म्यूकस का ल्यूमेन और ये एपिथेलियल सेल। तो अक्रॉस द एपिथेलियल सेल इसे जो ट्रांसपोर्ट करता है वो एक रिसेप्टर है जिसे हम कहते हैं पॉलीमेरिक आईजी रिसेप्टर, PIGR। इन रिसेप्टर से IgM यहाँ बनेगी, बनने के बाद इनसे बाइंड करेगी और बाइंड करने के बाद ये ट्रांसपोर्ट होती है अक्रॉस द एपिथेलियम और एक वेसाइकल में ये ट्रांसपोर्ट होगी। ये वेसाइकल यहाँ मेम्ब्रेन पे फ्यूज़ करेगा और यहाँ पर ये जो रिसेप्टर है इस रिसेप्टर को हम कट कर देंगे और IgM जो है वो आपकी म्यूकोसल सरफेस पर आ जाएगी। तो यहाँ पर मेन डिफेंस में रोल प्ले करती है। और सिक्रीटरी इम्यूनोग्लोबुलिन दो होती हैं, IgA और IgM। IgM accessory role play करती है, मेन रोल जो है वो IgA करती है। This is all about immunoglobulin M. Thank you.